तो आपका बहुत बहुत इस्तकबाल करता हूँ मैं हमारे और आपके इस यूट्यूब चैनल पे, जिसका नाम है Amravati wala aamir, और मैं हूँ आपका होस्ट एंड दोस्त आमिर। तो दोस्तों, आज हम Pulsar 220 के shock up के बारे में बात करें। जैसी कि हमारे कई लोगों के जहन में ये सवाल होता है कि हम shock up जो है दूसरे बाइक में, मतलब यानी कि जैसा Pulsar 220 की shock up हम डिस्कवर 100 में या 150 में लगा सकते हैं क्या, या फिर Pulsar 220 की shock up 150 में लगा सकते हैं क्या। तो डिस्कवर की जहाँ तक बात करें हम, Pulsar 220 के shock up जो होते हैं उसकी जो लेंथ होती है, उसका ये जो आप स्प्रिंग देख रहे हो तो लेंथ काफ़ी होती है, जैसे कि आप इसमें वीडियो में आप देख रहे हैं। और इसमें जो लास्ट तक स्प्रिंग है इसका यहाँ पर टिका होता है। अगर आप अपनी बाइक में नोटिस करेंगे, अगर आपके पास Pulsar 220 है और आपके पास डिस्कवर है या फिर 150 पल्सर है, तो उसमें जो लेंथ होती है स्प्रिंग की वो कम होती है, मतलब कि जो इसमें टेंशन जो होता है वो कम कर दिया जाता है। Pulsar 220 का वेट और Pulsar 150 का वेट थोड़ा ऊपर नीचे है, मतलब यानी Pulsar 150 और Pulsar 220, Pulsar 220 का वेट थोड़ा Pulsar 150 से ज़्यादा है और डिस्कवर का वेट Pulsar 150 से कम है। तो जो shock up होता है ये टेस्टेड होता है और इसको वेट के हिसाब से बाइक में एडजस्टेबल करने के लिए लगाया जाता है वेट को। और वैसे तो बाइक के अंदर shock up एडजस्ट भी किया जा सकता है, जैसे आप देख रहे हैं। तो इस वीडियो से मैं आपको यही कहना चाहता हूँ कि shock up तो हम किसी भी बाइक में किसी का भी shock up लगा सकते हैं अल्टर करके, मगर उसमें दिक्कत ये जाएंगी कि आपको उसके जो झटके महसूस होंगे तो वो झटके से आप की रीढ़ की हड्डी में गैप आ सकती है या फिर फ़र्क आ सकता है। मतलब कि जो चीज़ जिसके लिए बनाई होती है उसी के लिए बेहतर होती है। जैसे कि अब ये पैनल है, जैसे आप देख रहे हैं, ये 150 में भी लगेगा और 220 में भी लगेगा, मगर ये पैनल को हम डिस्कवर में लगाने की कोशिश करेंगे तो नहीं लगेगा। और ये shock up की हम बात करें तो ये Pulsar 150 में भी लग सकते हैं और 180 में भी यही shock up लगेंगे। और पल्सर अभी जो 150 आई है नई, तो उसमें भी यही shock up आपके लगे हुए है। तो उसका वेट जो है चेंजिंग हो गया है। और जैसे कि मैं आपको बताऊँ, हम इसको आम भाषा में कैंची कहते हैं, जिसके ऊपर shock up अटैच है ये वाली। तो ये जो कैंची है उसमें पहले वाली पुरानी वाली पल्सर है, जैसे कि अभी भी शुरू है नियॉन में कैंची जो देखेंगे आप तो वो चेंज है। इसमें जो ब्रॉड होती है ये वाली, मतलब मोटे साइज़ की, अभी कैंची का यूज़ किया जा रहा है 150 में और Pulsar 220 में पहले से ही किया जा रहा है, मगर अभी की नहीं, 150 को 180 को 150 कर दिया गया है। तो उसमें भी ये इसी टाइप की कैंची दी जा रही है। तो आप इस shock up को 150 में और 180 में दोनों में वन डिस्कवर छोड़ के, डिस्कवर जो दूसरी बाइक है उसके shock up जो है चेंजिंग चेंजिंग होते हैं, क्योंकि टायर का साइज़, टायर का वेट, हर चीज़ में वेट में फ़र्क हो जाता है। तो उस हिसाब से आपको shock up यूज़ करना होगा। आशा करता हूँ मेरे इस वीडियो से आपको थोड़ा बहुत ज्ञान प्राप्त हो गया होगा। हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।